बात करते हैं, हाइकॉप ने चुनावी बॉंड योजना 2018 पर रोक लगाने को लेकर दायर जन हित्याचका पर सुनवाई की और RBI के गवन, SPI के महाने देशक और केंदी सरकार को नोटिस जारे कर जवाब तलब किया है ये आदेश, CJ इंद्रजीत महनती और Justice इंद्रजीत सिंग की खंड़पीट ने Public Against Corruption Society की ओर से दायर PIL पर दिया PIL में इस योजना को कालेधन के प्रयोग को प्रूतसाहित करने वाला बताया गिया Society के सच्चिव पूनम चंद्रभंडारे की ओर से एडवोकेट सर्वेश जैन और सिधार्थ बाफुना की ओर से ये जनहित याजका दायर की गई है याजका में गा गिया कि ये योजना राजनीतिक पार्चियों को चुनावी चंदे के रूप में कालाधन का इस्तेमाल करने के लिए प्रूतसाहित कर रही है केंज सकार ने योजना लागू की थी जनवरी अप्रेल जुलाई और अक्टोबर ये इन चार महिने के लिए उसके दस दिन के अंदर अंदर आप ये बॉंड ने सकते हो लिए बाद में 2018 में नया नोटिफिय निकाल करके इन्होंने कह दिया चार महिने और दूसरे कर दिया वो इल्लीगल है वो हमें चैलेंज किया है और आज के चीफ जस्टीस और इंदर जी सिंग ने सुनकर के करान पता नोटिस केंज सरकार को हैस्ट बैई को आरिबाई को सब को जारी किया है आज रास्तान हाई कोर्ट में इस पब्लीक अगेंस करप्शन में एक प्यायल में नोटिस इशू किया हैं जिसमें फाइनन्स सेकेटरी गवर्मेंट ऑफ इंडिया, सेकेटरी कॉर्परेट अफेर्स, गवर्नर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और मैनेजिंग डारेक्टर स जिसमें चार सप्ता का टैम दिया है